हेलो दोस्तों, आज हम अपनी एक्सरसाइज 6.4 करने जा रहे हैं class 7 की। तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, write the following numbers in the expanded exponential form. हमें जो numbers दिए ये किस में लिखने हैं? सबसे पहली चीज़ एक्सपेंडेड में। एक्सपेंड का मतलब क्या होता है? किसको फैला के लिखना, बढ़ा के लिखना, और किस फॉर्म में? Exponential form. Exponential form यानी पावर की फॉर्म। एक्सपेंड आ जाए तो आप समझ जाना कि वहाँ पे क्या पूछा है कि कोई चीज़ बढ़ा के लिखने के लिए बोली गई है। और एक्सपोनेंट आ जाए तो समझ जाना कि वहाँ पे पावर में लिखना है कुछ, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको ना बढ़ा के लिखते हैं। बढ़ा के कैसे लिखते हैं? अब देखो ये क्या हमारे पास ones tens thousand hundred, sorry ones tens hundred thousand ten thousand, ten thousand तक है। तो हम क्या करेंगे, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं? देखो जैसे हमने लिखा ट्वेल्व, तो क्या हम ट्वेल्व को ऐसे लिख सकते हैं टेन प्लस टू, यानी कि ये हो गया हमारे पास क्या, वन प्लेस किसके प्लेस पे है, टेंस के प्लेस पे, तो टेन लिख दिया, टू वंस के प्लेस पे तो टू लिख दिया। तो इसी तरह से जो ये टू है ये किस प्लेस पे हमारे पास, ये है टेन थाउजेंड्स के ऊपर, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, टेन थाउजेंड इसको कर देंगे, यानी ट्वेंटी थाउजेंड कर देंगे इसको। तो क्या हो जाएगा हमारे पास वन टू थ्री फोर। क्या ध्यान रखना है कि टू के बाद जितने भी डिजिट है ना उतनी ज़ीरो लगा देनी, जैसे चार डिजिट है तो चार ज़ीरो लगा देनी है। अब ज़ीरो की ज़ीरो तो लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है, जैसे ज़ीरो का मतलब क्या होता है ज़ीरो, अगर यहाँ पे दो ज़ीरो लगा दी तब भी ज़ीरो ही रहेगा। इस तरह से ज़ीरो लिख दी तो इसका कोई मतलब नहीं होता। जब तक ज़ीरो के आगे कोई डिजिट हम नहीं लिखेंगे ना तो वो ज़ीरो काउंट नहीं होती, तो हम ज़ीरो को लिखेंगे ही नहीं। क्या लिखेंगे हम अपना सिक्स, सिक्स के बाद कितने डिजिट हैं, वन डिजिट है तो वन ज़ीरो लगा दी, और ये हो गया हमारा एट, क्योंकि एट के बाद कोई भी डिजिट नहीं है तो इसके पीछे कोई भी ज़ीरो नहीं आई है। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, टू थाउजेंड को two into ten, ten thousand इस तरह से लिख सकते हैं। जैसे मान लो ट्वेंटी है, ट्वेंटी को मैं ये लिख सकती हूँ ना टू मल्टीप्लाई टेन, टू टेन ज़ा ट्वेंटी होता है ना। इसी तरह से हमने क्या किया, ये सारी ज़ीरोज़ अलग लिख दी, प्लस यहाँ पे हमारे पास क्या है, सीधा सिक्स है, सिक्स इंटू टेन प्लस यहाँ पे क्या हमारे पास एट है, ठीक है। एक्सपेंडेड फॉर्म तो ये हो गई। Exponential form में कैसे लिखेंगे, यानी पावर के फॉर्म में लिखने, तो पावर के फॉर्म में क्या लिखेंगे हम, टू इंटू टेन की पावर कितनी ज़ीरो है ये, वन टू थ्री फोर, तो टेन की पावर फोर लिख सकते हैं हम यहाँ पे, बिल्कुल लिख सकते हैं। प्लस अब देखो यहाँ पे ज़ीरो हमने यहाँ कुछ नहीं लिखा था, तो ज़ीरो को हम क्या लिख सकते हैं, ज़ीरो इंटू टेन की पावर कितनी ज़ीरो है, वन टू थ्री, टेन की पावर थ्री लिख सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि किसी की भी ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगी तो हमें पता है आंसर क्या आना है, ज़ीरो ही आना है। लेकिन हमें सारे पावर की फॉर्म में लिखने तो हम ज़ीरो को भी लिख देंगे, ठीक है। ज़ीरो इंटू इसकी कितनी पावर हो जाएगी, टेन की power two multiply six into plus आएगा यहाँ पे, सिक्स इंटू टेन की पावर, ये वन ही है ज़ीरो तो वन ही हो जाएगी, प्लस में एट इंटू टेन की पावर, यहाँ पे तो कोई ज़ीरो है ही नहीं तो यहाँ पे पावर क्या हो जाएगी, ज़ीरो, ठीक है। इस तरह से ये हो गया हमारा expended फॉर्म। इसी तरह से हम इसको लिखेंगे, कैसे लिखेंगे इसको, फोर, अब देखो ये किस प्लेस पे है, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakhs. तो हम यहाँ क्या करेंगे, फाइव ज़ीरो लगा देंगे, one two three four five, ठीक है। अभी देखो टू और थ्री फाइव डिजिट थे तो फाइव ज़ीरो लगा दी, प्लस टू के पीछे फोर ज़ीरो, प्लस सेवन के पीछे टू ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो को लिखने का यहाँ कोई फ़ायदा नहीं है, वैसे लिखना चाहो तो बेशक लिख भी लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ना, ठीक है। टेन और यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास नाइन, ठीक है। अब क्या करना हमें, वही जैसे इसको अलग किया था, इन ज़ीरोज़ को अलग किया था, इसको भी अलग कर लेंगे। फोर इंटू वन लाख, तभी तो फोर लाख होएगा ना हमारे पास। टू इंटू थाउजेंड, ये हो गया टेन थाउजेंड। अब देखो ये थाउजेंड के प्लेस पे जो था, यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है हमारे पास, तो हम इसको भी बेशक से लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हैं, ज़ीरो इंटू टेन, ये हमारे पास थाउजेंड हो गया, ये सेवन इंटू हंड्रेड, और ये तो टेन है ही यहाँ पे, और ये नाइन है ही यहाँ पे। अब फोर इंटू टेन की पावर क्या हो जाएगी यहाँ पे, फाइव ज़ीरो है, five plus two into ten की पावर कितनी हो जाएगी, four, plus zero into ten की पावर थ्री, ठीक है। ये सिर्फ इसका ना कोई मतलब नहीं बनता, ज़ीरो ही आंसर आएगा इसका, सिर्फ हम इसलिए लिख रहे हैं ताकि मैं सब पावर में लिखने, तो हमने इसको भी पावर में लिख दिया। सेवन इंटू टेन की पावर टू, टेन इंटू इसकी पावर कितनी है, वन ही है, और नाइन की पावर क्या हो जाएगी, कोई ज़ीरो है नहीं तो नाइन इंटू टेन की पावर ज़ीरो, ठीक है। यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, ये वन लिखा हुआ है, इसको लिख सकते हैं वन इंटू टेन की पावर वन, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या लिखा है, यहाँ पे वन, वन इंटू टेन की पावर वन। इसी तरह से इसको करेंगे, क्या करेंगे, कौन से प्लेस पे ये ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, तो सिक्स जीरो लगा देंगे, वन टू three four five six, ठीक है। एट में one two three four five, zero में one two three four, five में वन टू थ्री, वन में वन टू, नाइन में वन और two, two as it is लिख देंगे, इसमें तो कुछ लगाना नहीं है ना हमें, ठीक है। इसको क्या करेंगे, सेवन इंटू टेन इस तरह से लिख देंगे, अब जैसे बाकी में लिखा है। ये six zero one two three four five six, ये eight into one two three four five, ये zero zero into ten one two three four, five into one two three, one into one two, nine into ten plus two, two है ये लास्ट में। तो यहाँ पे आगे क्या हो जाएगा, सेवन इंटू टेन की पावर, देखो ये कितना है, one two three six zero, तो सिक्स पावर हो गई हमारे पास। Eight into ten raise to power five, जितनी जीरोज हो जाएंगी उतनी ही हमारी पावर हो जाएगी। Zero into ten raise to power four, five into ten raise to power three, one into ten raise to power two, nine into ten raise to power one plus two के पीछे कुछ नहीं तो टेन की पावर ज़ीरो, ठीक है। अब ये बोलोगे आप कि भाई टेन की पावर ही क्यों लिख रहे हैं हम, क्योंकि टेन ही जो है वो हमारे पास ज़ीरो है। सेवन की पावर सिक्स, क्या सेवन सेवन टाइम मल्टीप्लाई हुआ यहाँ पे? नहीं हुआ, तो जो ज़ीरोज़ है वही मल्टीप्लाई हो रही, तो टेन की पावर ही बनेगी यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि ज़ीरोज़ में सबसे छोटी पावर होती है हमारे पास टेन। हंड्रेड या थाउजेंड नहीं लिखेंगे हम, क्योंकि हंड्रेड को भी हम टेन की पावर टू लिख सकते हैं, थाउजेंड को भी टेन की पावर थ्री लिख सकते हैं, तो इसलिए हम यहाँ सिर्फ टेन लेते हैं। फोर्थ पार्ट है, ये देखो, ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, तो यहाँ पे six zero one two three four five six. अब ये दो ज़ीरो हैं, इनको लिखना चाहो तो लिख लो, one two three four five, one two three four, four के बाद वन टू थ्री, वन के बाद टू, थ्री के बाद वन, और ये टू के बाद कुछ बचा ही नहीं तो कोई ज़ीरो नहीं। इसको भी कैसे लिखेंगे, जैसे ये लिखा हमने, ये ऐसे ही लिखेंगे, फाइव इंटू टेन की टेन, ये सिक्स ज़ीरोज़ लगा देंगे यहाँ पे, ज़ीरो इंटू फाइव, Zero into four, four into three, one into two, three into ten plus two. यहाँ पे आग, आगे क्या लिखेंगे, फाइव इंटू टेन की पावर सिक्स हो गया, प्लस ज़ीरो इंटू टेन की power five, plus zero into ten की power four, plus four into ten की power three, plus one into ten की power two, plus three into ten की power one, plus two into ten की पावर ज़ीरो, क्योंकि टेन यहाँ पे तो कुछ बचा ही नहीं था, टेन तो यहाँ पे टेन की पावर क्या हो जाएगी, ज़ीरो। और हमें क्या पता है कि किसी भी नंबर में अगर किसी की भी पावर ज़ीरो हो तो वो क्या होता है, उसके वैल्यू वन। तो टेन की पावर ज़ीरो यानी टेन की ये, ये वैल्यू वन हो जाएगी, तो टू वन ज़ा टू ही आ जाएगा हमारे पास। ठीक है, ये देखो यहाँ पे nine two seven three zero three, तो इसको भी हम चेक करते हैं। तो हम लिखेंगे नाइन और इसके बाद five zero, one two three four five, plus nine के बाद टू, तो टू की हम क्या पावर लिखेंगे, वन टू थ्री फोर। उसके बाद आता है हमारे पास सेवन, तो यहाँ पे पावर थ्री हो जाएगी, मतलब तीन ज़ीरो हो जाएंगी। ठीक है, उसके बाद आता है थ्री, तो यहाँ पे दो ज़ीरो, ज़ीरो में यहाँ पे वन, और थर्टी में हमारे पास, अ, लास्ट में थ्री आया तो थ्री आ जाएगा। अब इनको अलग लिखते हैं टेन को, नाइन इंटू टेन कितने times, one two three four five, तो फाइव ज़ीरो लगा देंगे यहाँ पे, plus two into ten thousand, plus seven into thousand, plus three into hundred, plus zero into ten, plus three. अब पावर लिखेंगे nine into ten raise to power five, क्योंकि पाँच ज़ीरो हैं। दो में क्या लिखेंगे, दो गुणा दस की पावर चार, सात गुणा दस की पावर तीन, इसी तरह से तीन गुणा दस की पावर दो, ज़ीरो गुणा दस की पावर क्या होती है, एक। और हमारे पास थ्री में क्या होगी, कोई टेन बचा ही नहीं तो पावर क्या हो जाएगी, ज़ीरो। टेन की पावर ज़ीरो यानी टेन की पावर ज़ीरो क्या हो जाएगी, one. One into three, three ही आ जाएगा। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन इस तरह से। अब देखते हैं हम अपना सेकंड क्वेश्चन। तो देखो भाई सेकंड क्वेश्चन क्या है, खोल लेंगे पहले, जैसे हमने लिखा है ना बिल्कुल उसका उल्टा कर देना है। सेवन की पावर फोर, सेवन के पीछे चार ज़ीरो, सिक्स की पावर थ्री, सिक्स के पीछे तीन ज़ीरो, यहाँ पे दो ज़ीरो, यहाँ पे एक ज़ीरो, और यहाँ पे देखो टेन की पावर ज़ीरो यानी वन, फाइव वन ज़ा फाइव। अब देखो वंस पे है नंबर, टेंस पे है, हंड्रेड पे कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो तीनों ही जगह हम ज़ीरो लगा देंगे। थाउजेंड पे हमारे पास सिक्स है, टेन थाउजेंड पे फोर है, तो जब हम इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म लिखते हैं तो टेन थाउजेंड से स्टार्ट करेंगे, तो टेन थाउजेंड पे क्या डिजिट है, सेवन, थाउजेंड पे सिक्स, हंड्रेड पे ज़ीरो, टेंस पे फोर और वंस पे फाइव। तो हम क्या करेंगे, जब हमें वापस ऐसे लिखना होगा तो हम ना ये आगे वाला डिजिट देखेंगे, हम देखेंगे कि भाई टेन थाउजेंड पे तो ये तो ये लिख दिया, फिर देखेंगे सिक्स थाउजेंड पे क्या है, तो हमने देखा थाउजेंड पे हमने देखा कि सिक्स है, हंड्रेड पे देखा हमने ज़ीरो है, फिर टेंस प्लेस पे देखा कि फोर है, वंस प्लेस पे देखा तो फाइव है। इसी तरह से हम बाकी कर लेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, फाइव इंटू टेन की पावर फाइव है तो फाइव ज़ीरो लगा देंगे इसके पीछे, one two three four five, plus four के बाद टेन पावर फोर है तो फोर ज़ीरो लगा देंगे, उसके बाद पावर थ्री है तो थ्री ज़ीरो लगा देंगे, उसके बाद देखो टू पावर नहीं यहाँ पे तो टू पावर की जगह हम क्या लिखेंगे, टू ज़ीरो लिख देंगे, ठीक है, और क्योंकि आगे कुछ भी नहीं तो इसलिए वन ज़ीरो और लगा देंगे। थ्री की पावर टू के बाद वन भी नहीं है तो हम क्या करेंगे, वन के नाम का भी ज़ीरो लगा देंगे इधर, ठीक है, क्योंकि हमारे पास वन है ही नहीं। तो थ्री की पावर ज़ीरो है, थ्री की थ्री सॉरी टेन की पावर ज़ीरो यानी वन, थ्री वन ज़ा थ्री। तो ये देखो हमारे पास ये अब अगर फाइव पावर हो रही थी तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, तो यहाँ देखो यहाँ पर हमारे पास ये आ रहा है ones tens hundred thousand ten thousand lakh, यानी लाख के प्लेस पे है, फिर टेन थाउजेंड के प्लेस पे है, ones tens hundred thousand ten thousand, ten thousand है, इधर थाउजेंड है, हंड्रेड और टेंस पे कुछ नहीं है, वंस पे है, तो यानी लैक्स पे क्या हो जाएगा हमारे पास फाइव, थाउजेंड टेन थाउजेंड पे फोर, थाउजेंड पे टू, हंड्रेड पे देखो क्या है यहाँ पे कुछ नहीं है तो ज़ीरो लगा देंगे, टेंस पे कुछ नहीं है तो यहाँ भी ज़ीरो लगा देंगे, वंस पे थ्री है तो ये थ्री हो गया। इसी तरह से ये देखो nine into ten raise to power five, तो नाइन के पीछे फाइव ज़ीरो लगानी है हमने इस तरह से। फिर फोर पावर नहीं है तो फोर की जगह हम क्या लिखेंगे, ज़ीरो, चार ज़ीरो लगा देंगे यहाँ पे। ये एक ज़ीरो आगे क्या लगाएंगे कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है इसके बाद, और क्योंकि टेन की पावर फोर है तो फोर ज़ीरो लगा दी, थ्री भी नहीं है तो यानी कि है तो है नहीं कुछ भी, तो थ्री ज़ीरो और लगा देंगे यहाँ पे।
उसके बाद टू ज़ीरो है तो इसको क्या लिखेंगे? फाइव टू ज़ीरो। फिर थ्री की पावर टेन वन ज़ा टेन यानी थ्री ज़ीरो। क्या इसके बाद कुछ है? तो इसके बाद तो कुछ भी नहीं है। वंस के प्लेस पे, तो वंस के प्लेस पे भी हम क्या लगाएंगे? ज़ीरो। अब हम इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म देखते हैं। देखो यहाँ पे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, यानी लाख वाला डिजिट तो दिया हुआ है, टेन थाउजेंड वाला डिजिट भी दिया हुआ, थाउजेंड वाला डिजिट भी दिया हुआ, हंड्रेड वाला दिया हुआ है, टेन वाला दिया हुआ और वंस वाला भी दिया हुआ। तो लाख वाला लिखा तो नाइन, टेन थाउजेंड वाला कुछ दिया नहीं हुआ उसकी जगह ज़ीरो, थाउजेंड वाला कुछ दिया नहीं हुआ उसकी जगह zero, hundreds five, tens three, ones पे कुछ नहीं दिया तो यहाँ भी क्या आ जाएगा? ज़ीरो। ठीक है, अब इसी तरह से लास्ट देखो, टेन की पावर फोर है, फिर थ्री नहीं है, टू है, फिर वन नहीं है, तो फोर लिखते हैं पहले, चार ज़ीरो लगाई। अब टेन की पावर थ्री तो है नहीं, यानी तीन ज़ीरो कुछ भी नहीं है तो उसके नाम की यहाँ पे ज़ीरो और तीन ज़ीरो अलग से। ठीक है, ये तीन ज़ीरो किस लिए, जो टेन की पावर थ्री होती है उसके लिए। टेन की पावर टू है तो ये फोर टू ज़ीरो लगाई, टेन की पावर वन भी नहीं है तो वन के नाम का भी क्या हो जाएगा? ज़ीरो। और फाइव की पावर देखो, टेन की पावर ज़ीरो यानी वन, फाइव वन ज़ा फाइव। अब देखो यहाँ पे टेन थाउजेंड के प्लेस पे हैं, थाउजेंड के प्लेस पे कुछ नहीं है, हंड्रेड के प्लेस पे है, टेंस के प्लेस पे कुछ नहीं है और वंस के प्लेस पे हैं। तो आंसर हम क्या लिखेंगे, इधर से स्टार्ट किया टेन थाउजेंड, थाउजेंड का कुछ नहीं, हंड्रेड का फोर है, ओ सॉरी प्लस नहीं आएगा, टेंस का ज़ीरो है और यहाँ पे फाइव। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा? Three zero four zero five. यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज होती है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में।